Hello student, welcome back to our channel topper me. This is online learning platform. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास एट की मैथमेटिक्स सब्जेक्ट, उसमें है चैप्टर नंबर 13 और this is the lecture number 2। ठीक है, तो अब इसमें हम पढ़ने वाले हैं जो हमारा आ, पिछली बार Congruence of triangle की हमने एक वीडियो कंप्लीट की थी, वो मैंने सेपरेटली इसकी लिंक दे दी है, आप उसमें आके इसको चेक कर सकते हैं। अब हम देखने वाले हैं इसमें जो एक प्रैक्टिस सेट आता है उसमें उसके जो प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो प्रैक्टिस सेट है हमारा 13.1, उसमें पांच प्रॉब्लम दिए हैं। अकॉर्डिंग टू this test, जो भी हमने टेस्ट पढ़े थे लास्ट वीडियो में, इसी के हेल्प से आपको ये जज करना है कि कौन सी टेस्ट से ये कॉन्ग्रुएंट है। सबसे पहले कॉन्ग्रुएंट का मीनिंग क्या होता है। कॉन्ग्रुएंट, दो फिगर अगर कॉन्ग्रुएंट है उसे क्या मतलब किस तरह से कॉन्ग्रुएंट और सिमिलरिटी का जो एक कॉन्सेप्ट होता है इसको क्लियर कर देता हूँ। अगर टू फिगर्स है, मान लो कि टू फिगर्स है यहाँ पे और दिस एक ट्रायंगल है और सेकंड ट्रायंगल है। अगर इस ट्रायंगल को मैं उठा के इस ट्रायंगल के ऊपर अगर रख दूं, अगर एग्जैक्टली मैच होता है तो these both triangle are congruent to each other. ठीक है, इसका मतलब इसकी अगर डेफिनेशन देखूँ तो क्या हो जाएगा कि इनका जो साइज है और शेप है दोनों भी सिमिलर है। ठीक है, दोनों भी क्या होना चाहिए, सिमिलर होना चाहिए, फिर उसे हम कॉन्ग्रुएंट शेप कहेंगे। ठीक है, तो अब नेक्स्ट जो है इसी के हेल्प से, ये जो हमारा कॉन्सेप्ट है इसी के हेल्प से हम पांच प्रॉब्लम है उसको वन बाय वन करके सॉल्व करेंगे। और जो हमने टेस्ट पढ़ी थी, कौन से टेस्ट को लेकर ये प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं और ये कॉन्ग्रुएंट कहे जा सकते हैं, हम उसे भी देखेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं इसकी। तो फर्स्ट है ये वाली फिगर है हमारे पास। अब इसमें हमको देखना है कि कौन सी प्रॉपर्टी लगती है, कौन सी टेस्ट लगती है, ताकि हम इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट कर सकें। तो इसमें आप देख सकते हैं एक यहाँ पे एक सिंबल दिया है और यहाँ पे सिंबल दिया है। इसका मतलब ये है कि ये जो डब्ल्यू एक्स है और यहाँ पे जो डब्ल्यू वाई है वो एक दूसरे को करस्पॉन्ड करते हैं, मतलब वो सिमिलर है। ठीक है, ये सिमिलरिटी का ही एक जैसे मतलब वो कॉन्ग्रुएंट है। इसके बाद यहाँ पे एक एक मार्क किया है, इस तरह से मार्क किया है, ये एक छोटा सा सिंबल है, जस्ट आपको मेंशन किया है कि दोनों भी जो एंगल है वो इक्वल है। ठीक है, दोनों भी जो एंगल है वो इक्वल है। और इसके बाद में ये जो आपने यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारी जो ये साइड है डब्ल्यू जेड, ये दोनों को भी कॉमन है। इसका मतलब क्या है कि दोनों को भी ये साइड है कॉमन है, मतलब ये दोनों भी साइड दोनों के लिए सेम है। ठीक है, तो इसी को कंसिडर करते हुए हम अगर इसको प्रॉपर्टी में डालेंगे तो कौन सी प्रॉपर्टी हमारी बन जाएगी, यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास कौन कौन सी टेस्ट है, S A S, triple S, A S A और ये डबल ए या फिर एस डबल ए टेस्ट और Hypotenuse Side test. तो ये कौन सी टेस्ट में बैठता है देख लीजिए। हमको सिक्वेंशियल जाना पड़ता है। अगर यहाँ पे जो भी कॉन्ग्रुएंट शेप दिया है या फिर इसकी डायमेंशन दिया है, दोनों को चेक करना पड़ता है। सबसे पहले हमने क्या किया, ये जो हमारी साइड थी उसको साइड को कंपेयर किया तो साइड टू साइड ये हमारी कॉन्ग्रुएंट निकली, उसके बाद एंगल टू एंगल कॉन्ग्रुएंट निकला, उसके बाद अनदर साइड कॉन्ग्रुएंट निकली। मतलब ये जो कॉमन वाली साइड है, मतलब इस तरह से हो जाएगा साइड, ये हमारा एंगल कॉन्ग्रुएंट है, उसके बाद साइड कॉन्ग्रुएंट है। तो ये टेस्ट कौन सी है यहाँ पे देख सकते हैं हम, फर्स्ट वाली जो टेस्ट है साइड एंगल साइड टेस्ट, इसके हिसाब से ये दो जो फिगर है ये एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है। ठीक है, तो इसका आंसर है कौन सी टेस्ट के अकॉर्डिंग है, तो ये फर्स्ट वाले टेस्ट के अकॉर्डिंग ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, साइड एंगल साइड से हम इसको चेक करेंगे तो हमें ये दोनों भी फिगर एक दूसरे से कॉन्ग्रुएंट मिलेगी। नेक्स्ट वाला देखते हैं। नेक्स्ट वाला इसमें भी कॉमन साइड है, इसका मतलब हमारी एक डायमेंशन तो मिल गई, साथ ही में ये राइट एंगल है। राइट एंगल यहाँ पे सिंबल आपको दिखाई दे रहा होगा, ये वाला सिंबल है 90 डिग्री का, इसी का मतलब ये राइट एंगल है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑब्वियस है जो हाइपोटेनस साइड वाली हमारी लास्ट वाली टेस्ट होती है वो वहाँ पे इस तरह से यहाँ पे ये लागू हो जाएगी। तो यहाँ पे कैसा आएगा कि ये जो इंक्लाइंड वाली लाइन होती है कौन से भी ट्रायंगल, अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल, तो इसकी जो इंक्लाइंड लाइन होती है इसे हम हाइपोटेनस कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? हाइपोटेनस कहते हैं। तो इसकी हाइपोटेनस ऊपर वाले ट्रायंगल की हाइपोटेनस कंपेयर कीजिए नीचे वाले ट्रायंगल से, ये सिंबल यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है कि ये दोनों भी सिमिलर है। ठीक है, मतलब इक्वल है, सेम है। तो ये हाइपोटेनस हमारी हो गई हाइपोटेनस, उसके बाद ये जो साइड है ये वाली साइड और ये वाली साइड ये भी हो गई। ठीक है, और हमारा एंगल मिल गया, मतलब कौन से टेस्ट में बैठता है ये Hypotenuse Side test. ठीक है, मतलब इस ट्रायंगल को अगर सिंप्लीफाई करके दिखाऊं, इस दो ट्रायंगल को मैं अगर सेपरेट करता हूँ इस तरह से, मैं इसको अगर सेपरेट कर देता हूँ यहाँ पे, तो आपको क्या मिलेगा कि ये ये वाली साइड, सॉरी मैं फिर से करके दिखाता हूँ, ये ट्रायंगल ये नीचे वाले ट्रायंगल से अगर मैं कंपेयर करता हूँ, ठीक है, तो ये जो हाइपोटेनस है ये इस हाइपोटेनस से मेल खाता है, ये जो साइड है ये इस साइड से मेल खाता है, और हमारा जो एंगल है वो इस एंगल से मेल खाता है। इसलिए ये Hypotenuse Side test के अकॉर्डिंग दोनों भी फिगर क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। कॉमन साइड है, इसका मतलब कॉमन साइड का मतलब क्या हो जाएगा कि ये दोनों भी साइड दोनों के लिए इक्वल है, है ना, मतलब ये वाली साइड और ये वाली साइड ये दोनों के लिए इक्वल है। नेक्स्ट नेक्स्ट वाले को हम अगर देखते हैं तो हमारी ये वाली साइड इस वाली साइड से मेल खाती है, ये वाले साइड इस वाले साइड से मेल खाती है, और ये ये जो बीच वाली साइड है जो कि कॉमन है, इसका ही मतलब क्या है कि ये दोनों ही कॉमन है, मतलब ये दोनों ही ट्रायंगल के लिए सेम है। इसलिए यहाँ पे प्रॉपर्टी बैठेंगी कि तीन साइड कंपेयर हो रहे हैं ना, तीन ही साइड एक दूसरे से मेल खा रहे हैं, इसलिए यहाँ पे साइड साइड और साइड, इस कर इस तरह से जो हमारी टेस्ट है उसके अकॉर्डिंग ये वाले ये जो दोनों भी ट्रायंगल है एक दूसरे के लिए कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है। इतना सिंपल था ये। अब बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ पे दो ट्रायंगल सेपरेट करके दिए हैं, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। सिर्फ सिंबल को देख लीजिए, यहाँ पे जो सिंबल है इसका मतलब ये वाला जो एंगल है, एंगल एस जो है वो एंगल ओ से मिलता है, ठीक है, मतलब वो इक्वल है या फिर इसको करस्पॉन्ड कर सकते हैं। इसके बाद जो एंगल एम है, हमारा एंगल एम है ये इस वाले एंगल से मिलता है, ठीक है, एंगल पी से मिलता है। सिंबल को चेक कीजिए, बाकी मत देखिए आप, ठीक है। तो इस तरह से, और ये साइड है ये इस वाले साइड से मिलती है, ठीक है, मतलब साइड एस एम है वो करस्पॉन्ड है side sorry side O P से, ठीक है, इस तरह से। मतलब क्या है, दो एंगल है, एंगल एंगल और एक साइड है, है ना। लेकिन सीक्वेंस से जाए, सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो पहले एक एंगल आता है, ये पहला एंगल, उसके बाद बीच में साइड, मतलब ये एंगल, बीच में है साइड और लास्ट में है एंगल। तो हमारी प्रॉपर्टी कौन सी है यहाँ पे, टेस्ट कौन सी है यहाँ पे है side angle sorry angle side angle, ठीक है। इस टेस्ट के अकॉर्डिंग ये जो दोनों भी ट्रायंगल है ये कॉन्ग्रुएंट है। अब नेक्स्ट वाला जो हमारा लास्ट वाला है इस टेस्ट में वो भी देख लेते हैं। ये देख लीजिए कि अगर दो ट्रायंगल है, अगर वो एक दूसरे से कनेक्ट है, इसी का मतलब क्या है, उसमें एक कॉमन वाला साइड है, उसी कॉमन वाले साइड को कंसिडर कर लीजिए। या फिर ये देखिए यहाँ पे एक साइड दो एंगल, ठीक है, मतलब एक साइड है, ये वाली साइड इस वाले साइड से इक्वल है, ये वाला एंगल इस वाले एंगल से इक्वल है, सॉरी हाँ ये वाले एंगल से इक्वल है, और जो हमारा नेक्स्ट वाला ये वाला एंगल है ये इस वाले एंगल से इक्वल है, ठीक है। इसी तरह से ये क्या हो जाएगा, हमें सीक्वेंस से जाना है। अगर हम पहले साइड को कंसिडर करते हैं, फिर एंगल को देखेंगे, ऊपर वाला जो टी वाला एंगल है, फिर नीचे वाला एंगल है, मतलब साइड एंगल एंगल या फिर एंगल एंगल साइड, इस तरह से भी हमारे पास टेस्ट अवेलेबल है। तो इस टेस्ट से ये कौन सा हो जाएगा, ये दोनों भी ट्रायंगल एक दूसरे से कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, ठीक है। तो इतना सिंपल था ये। तो इसी के बाद हमारा जो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि ये 13.2 प्रैक्टिस सेट इसको हम कवर करेंगे। दो प्रॉब्लम है, सिंपल वाले है, इसको भी आप कंटिन्यू करके देख लीजिए। अगर आपको टेस्ट समझ में नहीं आई तो मैंने सेपरेट इसकी लिंक दे दी है, उसमें जाके आप चेक कर सकते हैं, आपको वो लिंक मिल जाएगी, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आ गया है। बहुत ही सिंपल है टॉपिक, कॉन्ग्रुएंट और सिमिलर, इसका एक सेपरेट भी मैंने वीडियो डाल दिया है, वो भी आप जाके चेक कर सकते हैं। So thank you so much for listening me, thank you so much for your love and support, God bless you.